हेलो दोस्तों, नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका आपके अपने चैनल टारगेट Govt Post पे। दोस्तों अगर पूरी कंप्लीट फॉरेस्ट गार्ड की तैयारी चाहते हैं तो नीचे रेड कलर की सब्सक्राइब बटन दबा करके बेल आइकन को जरूर प्रेस कर लें, जिससे कि आने वाले हर लाइव सेशन और हर वीडियोस के नोटिफिकेशन आपको समय से मिलते रहें। दोस्तों इंग्लिश का प्रैक्टिस सेट नंबर फोर है। कई दिनों से हम प्रैक्टिस सेट इंग्लिश के दे नहीं पा रहे थे आपको, चलिए कोई नहीं, प्रैक्टिस सेट नंबर फोर है ये इंग्लिश का। और इससे पहले कि अगर प्रैक्टिस सेट आपके छूट गए हैं तो आप देख सकते हैं, ऐसे ही प्रश्न पूछे जाएँगे। तो मैंने कुछ क्वेश्चंस लिए हैं, सब टाइप, टाइप्स वाइज हैं, तो देख लेंगे कैसे क्या है, ठीक है। तो फॉर्मेट क्लियर होना चाहिए, बाकी आप लोग, अ, जो ग्रामर का पोर्शन है वो अच्छे से क्लियर कर लीजिएगा, ठीक है। बाकी अभी जो थोड़ा बहुत समय बचा है इसमें इंपॉर्टेंट और सिलेबस पे ही पढ़ें तो ज़्यादा अच्छा होगा। दोस्तों वीडियो अगर पसंद आए तो लाइक और शेयर जरूर करें। और आपको मैं कुछ क्लासेस बताना चाहूँगा जो कि लाइव चलती हैं, कुछ को पता है कुछ को टाइमिंग नहीं पता है। लाइव सेशन का देखिए टाइमिंग है आपका साढ़े सात बजे से टाइमिंग है, जो कि मैथ की क्लास का है। ये मैथ की क्लास है आपकी, ठीक है, specially forest guard, Delhi forest guard के लिए। इसके बाद जो क्लास चलती है वो आपकी आठ बजे से है। आठ बजे से आपका जो टाइमिंग है ना, ये भी शाम का ही है। आठ बजे से आपकी हिंदी की क्लास चलती है, ठीक है ना। अच्छा, इसके बाद में आपका है रीजनिंग प्रैक्टिस क्लास। तो रीजनिंग प्रैक्टिस क्लास की अगर बात करें तो ये आपकी नौ बजे क्लास चलती है। और आपकी जीके और जीए, जीए आपके सिलेबस में है तो जीए पूछी जानी है, तो जीए की जो क्लास है दस बजे से चलती है। ये सारी लाइव क्लासेज हैं, ठीक है, ये सारे शाम के ही क्लासेज हैं और ये सब कंटिन्यू चलते हैं। चलिए स्टार्ट कर लेते हैं वीडियो को। चलिए देखिए, हमने यहाँ पर कुछ सेंटेंस लिए हैं और इन सेंटेंस में आपको एरर फाइंड्स करने हैं। एरर फाइंड्स का मतलब होता है, एरर का मतलब होती है गलती। गलती किस पार्ट में है, इसके लिए आपको आ, सेंटेंस टेंस हो गए, ठीक है, और जितने भी टेंस के रूल होते हैं, नाउन हो गया, एडवर्ब हो गया, मतलब जितना भी आपका प्रीपोजिशन हो गया, ये सब कुछ बढ़िया से एडवर्ब हो गया, एडजेक्टिव हो गया, ये सारे अच्छे से आने चाहिए, ठीक है ना। थोड़ा सा ध्यान से पढ़ना होता है सेंटेंस को, अगर पढ़ते ही आपको गलती समझ आ रही है तो भी ध्यान देना है। दिया गया he works hard, hardly, works hardly दिया है to make both ends meet, ठीक है। अगर इस पूरे सेंटेंस में यहाँ तक कोई भी एरर नहीं है, नो एरर कर देना, ऑप्शन नंबर डी राइट करना है। लेकिन यहाँ पर अगर एरर है तो आपको उसी पार्ट को ही राइट करना होगा ऑप्शन में, ठीक है। तो यहाँ पर ही वर्क्स हार्ड होना चाहिए, हार्डली नहीं होगा। यहाँ पर हार्डली की जगह क्या होना चाहिए, हार्ड होना चाहिए, ठीक है ना। अगर यहाँ पर ही वर्क्स हार्ड करते हैं to make both ends meet करते हैं, राइट हो जाएगा। तो यहाँ पर ऑप्शन नंबर ए में एरर्स है, ऑप्शन नंबर ए करेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर हम एक और देखेंगे, एरर फाइंड करेंगे इसमें। 55 नंबर क्वेश्चन है, he is junior than, he is junior than all his friends, ठीक है। तो इसमें अगर कोई भी एरर नहीं है तो नो एरर कर देंगे, अगर एरर है पार्ट में तो फिर उसी पार्ट को ही आपको एरर दिखाना पड़ेगा। दोस्तों यहाँ पे दिया गया है ही इज जूनियर, तो दोस्तों जूनियर देन नहीं होता, जूनियर टू होता है। प्रीपोजिशन में यहाँ पर हम जूनियर के साथ में टू का प्रयोग करते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर यहाँ होना चाहिए टू, तो ऑप्शन नंबर बी यहाँ पे राइट हो जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन चलेंगे। नेक्स्ट आपका जो टॉपिक है वो क्या रहने वाला है ये मैं बता देता हूँ। दोस्तों यहाँ पर जो आपका टॉपिक है वो क्या रहने वाला है, तो टॉपिक के लिए एक सेकेंड, हाँ टॉपिक आपका जो है यहाँ पर आपको ये ध्यान देना है कि आपको जो मीनिंग्स दी गई है, ठीक है, उसके लिए जो आपको चार ऑप्शंस दिए गए हैं उसमें से आपको वही देखना है जो एक्सप्रेस कर रहा हो उस वर्ड की बेस्ट मीनिंग, ठीक है। बेस्ट एक्सप्रेस कर रहा हो मतलब उसके लिए आप ये जो वर्ड दिया गया है, क्या दिया गया है, न्यूचर दिया है, ठीक है, न्यूचर दिया है। तो न्यूचर के लिए यहाँ पर आपका राइट ऑप्शन क्या होना चाहिए जो उसी को उसकी वर्ड मीनिंग को एक्सप्रेस कर रहा हो, ठीक है भाई। तो उसकी वर्ड मीनिंग को एक्सप्रेस कौन कर रहा है, इसकी वर्ड मीनिंग को जो एक्सप्रेस कर रहा है, देखिए यहाँ पे स्पेलिंग आपकी N H N U R T U R E होनी चाहिए, ठीक है। तो इसका देखिए होता है नर्चर का मतलब होता है पालन पोषण करना। क्या होता है? पालन पोषण होता है। तो अब यहाँ पर अगर आप देखोगे तो इसमें केवल आपका ऑप्शन नंबर जो डी है टू मेंटेन, मेंटेन का मतलब हो जाता है कि भरण पोषण या पालन पालन पोषण। तो यहाँ पर आ, इसका जो अर्थ है पालन पोषण होता है, इसके लिए समानार्थी अगर हम लोग देखेंगे, देखिए टू ग्रो तो ये उगने के लिए हो गया, ठीक है ना। टू सी तो ये आपका देखने से इनकरेज ये भी नहीं होगा, ठीक है ना। ऑप्शन नंबर जो ये मेंटेन है, ये इसका मतलब हो जाता है कि पोषण, पालन पोषण करना। तो ऑप्शन नंबर यहाँ पर डी बिल्कुल करेक्ट हो जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर डेनी दिया गया है सिक्सटी टू, सिक्सटी टू में आपका डेनी दिया गया है। डेनी का जो शब्द, इस शब्द का जो अर्थ होता है, इसका मतलब हो जाता है मना करना या इनकार करना, ठीक है। तो यहाँ पर जो रिफ्यूज़ दिया है ना ऑप्शन नंबर बी, इसका भी यही अर्थ होता है, क्या करना, अस्वीकार कर देना, मना कर देना। तो जो इसका अर्थ है उसी के आधार पर ही इसमें ऑप्शन नंबर बी राइट हो जाता है। अगले ऑप्शन को अगर हम लोग देखेंगे ना तो ये रीगेन दिया गया है, यानी पुनः प्राप्त करना। रिपेयर का मतलब होता है मरम्मत करना और रिड्यूस का मतलब हो जाता है कम करना। तो ऑप्शन नंबर बी जो है इसके अर्थ से बिल्कुल सिमिलर है, तो ऑप्शन नंबर बी यहाँ पे राइट करेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर 63 है एब्यूज। एब्यूज का मतलब हो जाता है कि दुर्व्यवहार करना या गाली देना कह सकते हैं। तो यहाँ पर ऑप्शन नंबर सी स्कॉन का मतलब हो जाता है दुर्व्यवहार करना या हम कह सकते हैं कि तिरस्कार, ठीक है, या दुर्व्यवहार, इसका भी मतलब ही कुछ लगभग में वही होता है। और यूज़ का तो आप लोग जानते ही उपयोग करना होता है, तो ये तो आपका होगा नहीं। प्रेस का मतलब होता है प्रशंसा करना, तो ये भी नहीं होगा। अब यहाँ पर राइस देख रहे हैं तो मतलब ये तो होता है चढ़ चढ़ावा कह सकते हैं, चढ़ाई कह सकते हैं, तो ये भी नहीं होगा आपका, ठीक है ना। नेक्स्ट क्वेश्चन फोर सिक्सटी फोर है, सिक्सटी फोर में कह रहा है आ, डोसाइल दिया है, तो डोसाइल का अर्थ होता है दब्बू, दब्बू या किसी के अधीन होना, ठीक है। तो अब इसके लिए राइट ऑप्शन आपका जो ऑप्शन नंबर ए दिया गया है, ये दिया गया है सबमिसिव। सबमिसिव का मतलब हो जाता है कि किसी के अधीन होना, ठीक है। तो यहाँ पर इसलिए इन दोनों के अर्थ सिमिलर हैं, तो इसका अर्थ दोनों का सेम होगा। ऑप्शन नंबर ए यहाँ पे राइट करेंगे। और स्ट्रॉन्ग का तो मतलब जानते हैं ना, स्ट्रॉन्ग का मतलब मजबूत होता है या पावरफुल कर सकते हैं। और यहाँ पर दिया गया है स्टबर्न, स्टबर्न का मतलब हो जाता है आपका अड़ियल, अड़ियल मतलब अड़ियल ही होता है, ठीक है ना। नेक्स्ट दिया गया है चेंजेबल मतलब परिवर्तनशील, तो यहाँ पर ऑप्शन नंबर ए है जो कि सही होगा। यहाँ पे फिफ्टी, सिक्सटी फाइव पे आएंगे, यहाँ पर कंसीडर्ड दिया है। कंसीडर्ड का मतलब हो जाता है दोस्तों विचारवान, ठीक है, या दूसरों का ध्यान करने वाला, ठीक है। तो इसके लिए अगर देखेंगे तो आप काइंड, काइंड मतलब होता है दयालु, जो दूसरे के हित के बारे में सोचे, तो ऑप्शन नंबर बी यहाँ पे करेक्ट हो जाता है। अगर आप देखोगे तो एग्रीएबल का मतलब होता है सहमत होना, ठीक है, और, अ, एग्रीएबल का सहमत हो गया, लाइक, अ, माइंडेड का हो जाता है आपका उसी तरह का, ठीक है। और यहाँ पर दिया गया है, हाँ तो समझ गए ना आप लोग, ठीक है। थॉटफुल यहाँ पर दिया गया है, तो इसका मतलब तो आप लोग जानते ही होंगे भैया, विचारपूर्ण या सावधान कह सकते हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ चलते हैं हम लोग 66 से 70 नंबर तक। तो चूज द वर्ड अपोजिट, यहाँ पर वर्ड का जो अर्थ है उसका विपरीत आपको जो अर्थ दे रहा हो वर्ड उसको चूज करना होगा, ठीक है ना। In meaning to given word and mark in the answer sheet, आप सीबीटी है तो आपको वही चूज करना होगा। तो यहाँ पर दिया गया वेनरेशन दिया है, वेनरेशन, वेनरेशन का अर्थ होता है श्रद्धा या सम्मान, ठीक है। वेनरेशन का अर्थ हो जाता है श्रद्धा या सम्मान। तो यहाँ पर ऑप्शन नंबर जो डी दिया गया ना, डिसरिस्पेक्ट, तो इसका मतलब हो जाता है किसी को क्या देना, असम्मान देना, निरादर करना उसका। तो यहाँ पर इसके लिए क्या होगा, अपोजिट हो जाएगा। बाकी अगर देखेंगे तो फियर, फियर का मतलब होता है भय, तो ये तो इससे रिलेटेड ही नहीं है, ठीक है ना, आ, मतलब इसका अपोजिट नहीं होगा ये, ठीक है। रिवर्सेंस यहाँ पर दिया गया है रोमांस, रोमांस का मतलब हो जाता है आप रीमोर्स दिया है, सॉरी रीमोर्स दिया है, मैंने गलत पढ़ लिया था, रीमोर्स है, रीमोर्स का हो जाता है अफसोस, पछतावा करना, ठीक है। और रिवरेंस दिया है तो रिवरेंस का मतलब हो जाता है आदर, आदर, ठीक है ना। तो यहाँ पर जो ऑप्शन नंबर डी बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट 67 की अगर बात करेंगे तो इंसोलेंट दिया है, तो इंसोलेंट का आपका अर्थ हो जाता है अवज्ञाकारी या फिर हम कह सकते हैं अविनीत, ठीक है। तो इसका विलोम अगर देखेंगे तो हम्बल, हम्बल मतलब होता है विनीत, ठीक है, विनीत कह सकते हैं या फिर हम इसको ये भी कह सकते हैं सादगीपूर्ण। तो हाँ, यहाँ पर ऑप्शन नंबर डी आपका करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट अगर हम इनके और भी ऑप्शंस के आंसर्स, इनके अर्थ देखें तो देखो प्राउड का मतलब तो आप लोग जानते ही होंगे, गर्व होता है, ठीक है। और लॉडेबल का अगर करेंगे तो सराहनीय हो जाता है आपका, ठीक है ना। और यहाँ पर इग्नोरेट का करें, इग्नोरेंट का करेंगे तो यहाँ पर यह हो जाता है अज्ञानी, इग्नोरेंट का, ठीक है। तो चलिए नेक्स्ट चलते हैं, 68 में आएंगे तो अर्बन दिया है। अर्बन का दोस्तों हो जाता है शहरी, मतलब शहर वाले स्थान में रहने वाला, ठीक है, उसको अर्बन कहते हैं। तो इसके लिए जो ऑप्शन नंबर आप देख रहे हैं बी, बी दिया है रूरल, आपका ये रूरल मतलब हो जाता है जो गांव से बिलोंग करते हो, ठीक है, ग्रामीण या ग्रामीण के स्थान, ग्रामीण में रहने वाले, ठीक है। तो इसके लिए आपका राइट आंसर हो जाता है। अगर देखो तो सिविल जो, जो दिया, सिविल का मतलब हो जाता, हो जाता है असैन्य या फिर हम कह सकते हैं राजनैतिक, ठीक है ना। और यहाँ पर हाँ तो रस्टिक दिया है तो रस्टिक का आपका हो जाता है आपका ग्रामीण, इसका भी मतलब यही होता है, ठीक है ना। नेक्स्ट चलते हैं 69 पे देखेंगे तो इनक्रेडिबल दिया है। इनक्रेडिबल का अर्थ हो जाता है दोस्तों असाधारण, इनक्रेडिबल असाधारण। तो इसके लिए ऑप्शन नंबर बी जो दिया गया ना, बिलीवेबल, इसका मतलब होता है विश्वसनीय, ठीक है। इसका तो मतलब हो गया आपका क्या, अविश्वसनीय मतलब असाधारण, तो इसका बिलीवेबल का मतलब हो जाता है कि विश्वसनीय। तो ऑप्शन नंबर बी यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा। अगर पॉसिबल का करोगे तो पॉसिबल का मतलब होता है संभव, जो कि इसका विपरीत नहीं होगा। अगर यहाँ पर इंजॉयबल का करो तो आनंददायक हो जाता है, जो इसका अपोजिट बिल्कुल भी नहीं होगा, ठीक है। इमेजिनरी की अगर बात करो तो काल्पनिक हो जाता है। नेक्स्ट पार्ट में चलते हैं, आपका 70 नंबर लास्ट आखिरी है क्वेश्चन, और इसमें भी आपको इसका अपोजिट ही सर्च करना है। तो कॉन्कर दिया गया है, तो यहाँ पर भैया कॉन्कर का मतलब हो जाता है सहमति देना, ठीक है, एकजुट होना, कॉन्कर। तो इसके लिए डिस एग्री है, डिसअपियर है, डिसअरेंज है और डिसकरेज है। तो यहाँ पर जो ऑप्शन राइट होगा ऑप्शन नंबर ए होगा, डिसएग्री मतलब असहमत होना। इसका मतलब होता है क्या, सहमत होना, एकजुट होना। इसका मतलब होता है डिसएग्री का मतलब होता है असहमत होना। और डिसअपियर का डिसअपियर का मतलब होता है कि जो दिखाई ना देना या अदृश्य कह सकते हैं। डिसअरेंज का मतलब अव्यवस्थित हो जाता है, क्योंकि अरेंज का मतलब होता है व्यवस्थित। डिस्करेज की बात करेंगे तो हिम्मत तोड़ना हो जाएगा, ठीक है ना। तो दोस्तों वीडियो अगर पसंद आई तो लाइक और शेयर जरूर करिएगा। तो चलते हैं नेक्स्ट वीडियो में मिलेंगे, अपना ख्याल रखिए, धन्यवाद, वीडियो शुभ हो।